Hello guys, welcome to special education. नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है Special Education. सो, जैसा कि आप लोग अपनी मोबाइल स्क्रीन पर देख सकते हो दोस्तों, Haryana से रिलेटेड एक और इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन लेके आया हूँ। Haryana के Karnal में वैकेंसी निकली है और एक्चुअली कल मैंने एक वीडियो अपलोड की थी Haryana से रिलेटेड भर्ती की, तो आपने वो नहीं देखी तो वो भी देख लेना। उसमें भी Haryana में टीचिंग और Non-Teaching स्टाफ की वैकेंसी निकली थी, काफ़ी ज़्यादा एक्चुअली अच्छी अलग अलग टाइप की वैकेंसी थी। क्लर्क की थी, असिस्टेंट की थी, स्टोर कीपर की थी, अकाउंटेंट की थी, स्टेनोग्राफर की थी। तो वो वीडियो नहीं देखी तो वो भी देख लेना, उसका लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए आज की भर्ती के बारे में बात करते हैं। ये आज की आपकी Karnal में वैकेंसी निकली है, Haryana के Karnal में। इसमें आपकी टीचिंग और Non-Teaching दोनों स्टाफ की वैकेंसी है। इसमें भी क्लर्क की, stenographer, assistant, junior engineer, store keeper और इसके अलावा और भी पोस्ट अलग अलग टाइप की पोस्ट निकली है जो मैं अभी आप लोगों को बताऊंगा। उससे पहले एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन शेयर करना चाहूँगा। अगर आप लोग HSSC के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करना चाहते हो, प्लस अगर आप HSSC के कंप्यूटर के क्वेश्चन डाउनलोड करना चाहते हो जो कि पिछले सालों में HSSC के अलग अलग सालों में पिछले सालों में जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं कंप्यूटर के, उन सब का कंपाइलेशन आपको पीडीएफ फॉर्म में मिल जाएगा। तो ये डाउनलोड करना चाहते हो तो डाउनलोड कर सकते हो। इसके अलावा अगर आप प्रैक्टिस सेट्स डाउनलोड करना चाहते हो या मैं बोलूँ आप मॉक टेस्ट डाउनलोड करना चाहते हो HSSC के, तो 30-40 के आसपास आपको मॉक टेस्ट मिल जाएगी। तो इन सब का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, तो जाके एक बार चेक कर लेना और अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग डाउनलोड कर लेना जो चीज़ आपको चाहिए। सो चलिए बात करते हैं आप भर्ती की। उससे पहले अगर आप लोग चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लेना ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को अपनी मोबाइल स्क्रीन पर मिलता रहे। सो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हो, ये आपकी वैकेंसी निकली है। ये महाराणा प्रताप हॉर्टिकल्चर यूनिवर्सिटी Karnal में आपकी वैकेंसी निकली है, ठीक है, जिसमें टीचिंग और Non-Teaching स्टाफ दोनों की वैकेंसी है। तो चलिए पहले मैं आपको इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में बता देता हूँ। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो starting date of submission of application है 29 जनवरी 2021 and last date of submission of application है 22 फरवरी 2021, ठीक है। तो काफ़ी सही टाइम मिल गया, तो आप अप्लाई कर सकते हो इस पोस्ट के लिए। एंड दोस्तों ऐसी पोस्टों को ना आप अप्लाई किया करो, क्योंकि आप लोगों को पता है HSSC में तो बहुत ज़्यादा फ्रॉड्स वगैरह हो रहे हैं। अब मैं मानता हूँ कि बहुत सारी भर्तियाँ बिकती है वगैरह वगैरह, जो कि प्रूफ नहीं हुआ कभी, लेकिन फैक्ट है ये होता है ऐसा। तो आप ना ऐसी पोस्टों के लिए अप्लाई किया करो। कुछ मैं आपको ऐसी वैकेंसीज भी बताता हूँ कि जिसमें आपकी एप्लीकेशन फ़ीस कुछ नहीं होती अप्लाई करने की, और वो बहुत सारे लोगों को नहीं पता होता, तो उन पोस्ट के लिए आप ज़रूर से ज़रूर अप्लाई किया करो, क्योंकि अप्लाई करने की कोई फ़ीस वगैरह तो होती नहीं कि आप तक कहीं भी लग काम कर जाए और जॉब आपको मिल जाए। तो यहाँ पे पहले हम बात कर लेते हैं पोस्ट की। तो टीचिंग पोस्ट में तीन पोस्ट निकली है, एक प्रोफेसर की है, एक एसोसिएट प्रोफेसर की है, एक असिस्टेंट प्रोफेसर की है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं Non-Teaching पोस्ट। तो Non-Teaching पोस्ट में है कंट्रोलर की, क्लर्क की, असिस्टेंट रजिस्ट्रार की, जूनियर इंजीनियर की, स्टेनोग्राफर की, इसके अलावा अकाउंट क्लर्क की, लाइब्रेरी असिस्टेंट की, असिस्टेंट की, लैब असिस्टेंट की, इसके अलावा स्टोर कीपर की एंड टेक्निकल असिस्टेंट और फील्ड और नर्सरी असिस्टेंट। तो ये सारी पोस्ट है, ठीक है। एज लिमिट की बात करें तो मिनिमम एज लिमिट 18 और मैक्सिमम एज लिमिट आपकी 35 साल होनी चाहिए। मतलब जिस भी कैंडिडेट की एज लिमिट 18 से 35 साल है वो कैंडिडेट अप्लाई कर सकता है इस पोस्ट के लिए। बाकी एज में रिलैक्सेशन दिया जाएगा S C, S T, O B C और पी डब्ल्यू डी और फिजिकली हैंडीकैप्ड कैंडिडेट्स को, ठीक है। पे स्केल की बात करें, आपको जो पे स्केल मिलेगा टीचिंग पोस्ट के लिए, नॉन टीचिंग पोस्ट के लिए जो आपको पे स्केल मिलेगा वो मिलेगा सैंतीस हज़ार रुपये से लेकर सतासठ हज़ार तक आपका पे स्केल है और दस हज़ार रुपये आपका ग्रेड पे है। टीचिंग पोस्ट के लिए पे स्केल आपका लेवल दस और लेवल चौदह के अकॉर्डिंग मिलेगा। अब बात करते हैं अप्लाई कैसे करना है। अप्लाई आपको ऑफलाइन करना है। जॉब लोकेशन आपकी Karnal में रहेगी एंड पोस्टल एड्रेस है आपका the registrar Maharana Pratap horticulture university at horticulture training institute campus Karnal, ये इसका पिन कोड है, ठीक है। और बाकी बात कर लेते हैं एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के लिए। तो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन एक्चुअली हर पोस्ट की अलग अलग है, दसवीं क्लास से लेकर बारहवीं class, bachelor's degree, master degree, ये हर पोस्ट की अलग अलग क्वालिफिकेशन है, वो आप देख लेना Official Notification में। बाकी टीचिंग पोस्ट की फ़ीस अलग है, हर पोस्ट की अलग अलग फ़ीस है और नॉन टीचिंग की अलग है, तो ये भी आप लोग देख लेना, ठीक है। Official Notification में अच्छे से पढ़ के फिर अप्लाई करना। और यहाँ से आप लोग Official Notification डाउनलोड कर सकते हो इस लिंक पे जाके। एंड सिलेक्शन जो आपका होगा वो भी आपका टेस्ट और इंटरव्यू के बेसिस पर सिलेक्शन होगा, ठीक है। Official Notification यहाँ से आप लोग डाउनलोड कर लोगे। एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड करना है तो एप्लीकेशन फॉर्म आप लोग यहाँ से डाउनलोड कर लेना, ठीक है। सो ये इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन शेयर करनी थी, लिंक आपको सारे नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। वीडियो अच्छी लगे तो जरूर लाइक करके जाना। चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लेना। और गवर्नमेंट और प्राइवेट जॉब्स से रिलेटेड जानकारी के लिए आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कर सकते हो।